साथियों जब महाभारत का युद्ध धमाप्त हुआ तब स्री कर्ष्ण से पूछा गया कि आप किसके पक्ष्ण में थे मैं समझता हूँ उस समय महाभारत के काल में भगवान स्री कर्ष्ण ने जो जबाब दिया था वो आज 21 सदी में 2019 के इस चुनाव में हिंदुस्तान के 130 करोड नागरिकों ने जनता जनारदन ने स्री कर्ष्ण के रुप में जबाब दिया है आज स्री कर्ष्ण ने जबाब दिया था कि मैं किसी के पक्ष्ण में नहीं था मैं तो सरफ हस्तिनापूर के लिए हस्तिनापूर के पक्ष्ण में खड़ा था आज 130 करोड नागरिक स्री कर्ष्ण के रुप में भारत के लिए खड़े थे भारत के लिए बत्तान किया आर इसलिए देश के सामान्य नागरिक के भावना भारत के उजवल भविश्की गारंटी है इस चुनाव मैं पहले दिन से कह रहा था ये चुनाव कोई दल नहीं लड़ रहा है कोई उमीदवार नहीं लड़ रहा है कोई नेता नहीं लड़ रहा है ये चुनाव बेश की जनता लड़ रही है जिनके आग कान बन थे उनके लिए मेरी बात समझना मुश्किल था लेकिन आज मेरी वो भावना को जनता जनारदन ने प्रगट कर दिया है आर इसलिए अगर कोई वीजय हुआ है तो हिंदुस्तान वीजय हुआ है अगर कोई वीजय हुआ है तो लोग तंट्र वीजय हुआ है subscribe our channel and press the bell icon for more updates